Hey guys, welcome to my channel. Guys, मैं हूँ रेखा, आप देख रहे हो अपना चैनल rekhacreation। गाइस, आज की वीडियो में हम Blouse के नेक की डिज़ाइन लेके आए हैं। तो ये डिज़ाइन मैं सूट पे बना रही हूँ। इसकी लेंथ मैंने सात इंच रखी है। अगर आप Blouse पे बनाएं तो आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ को बढ़ा सकते हो। चौड़ाई हमने इसकी ली है छः इंच की। अब हम इसको इसी पे बनाएंगे, डोरी के साथ बनाएंगे। तो गाइस, सबसे पहले जो लोग भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरे चैनल पे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाया करे। ये मेरा सूट जो है अस्तर वाला है, तो मैं इसमें अस्तर के साथ ही डिज़ाइन को बनाऊंगी, पट्टी अलग से नहीं लगाऊंगी। आपका सिंपल हो तो आप पट्टी लगा के ईजिली इसको बना सकते हो। ये लेस है, ये डोरी। डोरी को मैंने साढ़े तीन तीन इंच के ऐसे कट कर लिया है। डोरी इजली आप सारे लोगों को बनाने तो आती होगी, जिनको नहीं बनाने आती हो चैनल किसी भी चैनल पे जाके डोरी बनाना देख सकते हैं। इस डोरी को हम साढ़े तीन इंच में कट कर लेंगे। अब हम लेस को लगाएंगे। तो लेस को हमको किस प्रकार से लगाना है, देखिए ये हमारा ये वाला लेस है। इसी प्रकार का लेस आप लीजिए। अगर आप सिंपल लेस है आपका तो आप ऊपर से भी लगा सकते हो। इस प्रकार के लेस को हम इस देखिए ये सीधा साइड है, सीधा साइड हम इस प्रकार रखेंगे, उल्टी साइड ऊपर करके हम पूरे नेक पे पहले ऐसे लगा लेंगे। लगाने के बाद अब हम डोरी की पीसें लेंगे, इस प्रकार से फोल्ड करेंगे और नेक में ऐसे लगाते चले आएंगे। डोरी की साइज़ हम बराबर रखेंगे। पूरे नेक पे हम इस प्रकार से डोरी को अटैच कर लेंगे। गाइज़, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो में कहीं पर भी आपको डाउट हो तो कमेंट करके पूछना, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो ये हमने लगा लिया। लगाने के बाद हम इसके ऊपर से अस्तर लगाएंगे इस प्रकार से। अस्तर का गला जबकि मैंने कट कर रखा, अगर आप कट ना करें तो और भी अच्छा रहेगा। इस प्रकार से आप रखेंगे और इसके उल्टी साइड हम पलट लेंगे। इसको पिन से हम टक करके उल्टी साइड पलट लेंगे। अस्तर हमारा नीचे हो गया। ऊपर से हम उसी सिलाई पे जिस पे हमने डोरी लगाई थी उसी सिलाई पे हम दूसरी सिलाई लगा देंगे, जिससे अस्तर अटैच हो जाएगा। सिलाई के ऊपर ही हमको सिलाई लगानी है, इधर उधर नहीं लगानी है। स्टिचिंग complete होने के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग हम आराम से करेंगे, इसमें डोरी भी है तो थोड़ा सा टाइट होगा। कटिंग करने के बाद हम छोटे-छोटे कट लगा देंगे फिनिशिंग के लिए। कट लगाने के बाद हम ऑल पिन निकाल के इसकी मतलब पलट लेंगे। ऑल पिन निकाल के हम इसको पलट लेंगे। तो इस प्रकार से हम पलट लेंगे। पलटने के बाद ये जो डोरी और लेस है इसको हम बाहर के साइड ऐसे फोल्ड करते हुए इस प्रकार से सिलाई लगा लेंगे। इस पे ऐसे अच्छी तरह से फोल्ड कर लेंगे बराबर बाहर की साइड, और इस पे हम किनारे पे एक सिलाई लगा देंगे। देखिए इस प्रकार से, जैसा कि वीडियो में आपको दिख रहा है। गाइस, वीडियो में कहीं पर भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछना, मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ।
तो इस प्रकार से हम बैठने वाली सिलाई ऊपर से लगा लेंगे। और ये हमारा नेक देखिए फिनिशिंग के साथ बन के रेडी हो गया। इसमें कहीं भी अंदर के साइड से कोई सिलाई वगैरह नहीं दिखेगी, बहुत ही फिनिशिंग दोनों साइड से फिनिशिंग रहेगी, अंदर से भी बाहर से भी। तो इस प्रकार से पहनने के बाद इसका शेप बहुत ही अच्छा सा आएगा इस प्रकार से। गाइज़ अगर वीडियो में कहीं पर भी डाउट हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो कैसी लगी ये भी बताना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना जिससे मेरे चैनल पे आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिलता रहे। गाइज़ अब हम फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ न्यू टॉपिक पे। Thank you for watching my video, take care, bye bye.